मैं ये कहता हूँ पूरा गांधी परिवार अगर पूरा पूरा गांधी परिवार यदि चेहरा लेकर आए तब भी मेरे वहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की तुलना नहीं कर सकते। ये वो अनपढ़ लोग हैं जो ये कहते हैं कि मेरी बात किसको बना दिया किसको नहीं। एक आईएएस रैंक, एक आईएएस अधिकारी को बोल रहे हैं कि किसको बना दिया। आईएएस अधिकारी हैं जो मतलब पढ़े लिखे हैं, जो आज पूरे देश का नेतृत्व, देश के नेतृत्व में है, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के सानिध्य में काम कर रहे हैं और वो उनको अनपढ़ करें तो मैं तो उन ये कह सकता हूँ कि उनसे बड़ा जाहिल व बेवकूफ़ कोई नहीं है। Congress की सरकार है, ये आपस में लड़ती रहती है, इनका काम ही लड़ना है, इनका काम ही देश को अंग्रेज नीति पे चलते हैं कि लड़ाई करो राज करो।
Modi जी को कोई टक्कर नहीं दे सकता। आज Karnatka में जैसे मुख्यमंत्री बनाया है तो ढाई ढाई साल के लिए बनाया है, उनको यही फिक्स नहीं हो पा रहा है भाई अपने किसको मुख्यमंत्री बनाए।
नहीं, प्रियंका गांधी से कुछ नहीं होने वाला, नया चेहरा लाएंगे, कोई मतलब नहीं।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है Pyara Hindustan में। Karnatka विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद आखिरकार चार पांच दिन की कश्मकश रही कि siddaramaiah जो है मुख्यमंत्री बनेंगे या DK Shivakumar. इसी बीच आज जो है नाम तय हो चुका है, siddaramaiah जो है वो मुख्यमंत्री बन रहे हैं। फिफ्टी फिफ्टी का फॉर्मूला यहाँ पर तय किया गया है कि DK Shivakumar जो है वो ढाई साल के बाद जो है इस पद को संभालेंगे। उसके अलावा अगर यहाँ पर बात की जाए तो 2024 की तैयारी शुरू हो चुकी है। BJP की अगर स्ट्रेटजी की बात की जाए तो राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ चुनाव को मद्देनजर रखते हुए जो है उन्होंने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। इसी बीच आज अगर बात की जाए तो यहाँ पर Modi कैबिनेट में भी फेरबदल देखने को मिला है। Kiren Rijiju को जहां कानून मंत्रालय से हटा करके अब उनको अर्थ साइंस मिनिस्ट्री दी गई है, वहीं Arjun Ram Meghwal एक बड़े दलित नेता पूर्व में जो है आईएएस रह चुके हैं, उनको अब कानून मंत्रालय सौंपा गया है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो आचार्य प्रमोद कृष्णम जो Congress के नेता है, वो उनकी तरफ से यहाँ बयान आया है। वो कह रहे हैं कि BJP को अगर हराना है तो BJP से बड़ा चेहरा इस समय नरेंद्र Modi हो चुके हैं और उनको हराने के लिए Congress को एक चेहरा देना पड़ेगा और उन्होंने वो चेहरा बताया है प्रियंका गांधी की। सभी विपक्ष एकजुट होकर प्रियंका गांधी का चेहरा जो है PM Modi के सामने खड़ा करें, नहीं तो Modi को हराना नामुमकिन है। इस समय हम कर्तव्य पथ पर मौजूद हैं और पूरे देश भर से लोग यहाँ पर घूमने आते हैं। आइए उनसे बात करें कि उनका क्या विचार है इस पर, ये इस समय जो पूरी राजनीति चल रही है उस पर उनका क्या कहना है। सर, क्या नाम है आपका?
मोहम्मद फारूक चौहान, BJP से हम पार्षद हैं, बीकानेर से, राजस्थान से।
अरे राजस्थान से ही आप हैं, BJP के पार्षद हैं।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, राजस्थान। अब पहले तो ये बताइए, Arjun Ram Meghwal एक बड़े नेता हैं, राजस्थान से आते हैं, बीकानेर बेल्ट से आते हैं। आज उनको जो है ये कानून मंत्रालय एक अहम मंत्रालय है, कानून और न्याय का मंत्रालय, वो यहाँ पर दिया गया है। क्या कहेंगे, क्या रिएक्शन है इस?
हम बीकानेर से हमारे लोकप्रिय सांसद अर्जुन राम जी को बधाई देने के लिए आए हैं और उनको जो कानून मंत्री बनाया है, हम ये इस मीडिया के द्वारा ये भी कह सकते हैं कि सरकार किसी की नहीं, सिर्फ bhartiya janta party की ही बनेगी।
अच्छा, आप स्पेशली उनको बधाई देने के लिए ही राजस्थान से आए हैं आज सुबह जब ये NEWS आई।
बिल्कुल, जब से ये NEWS आई है उसी समय अपनी गाड़ी लेकर के और सीधे हम यहाँ कार्यालय BJP का अपने एमपी साहब के ऑफिस आए, वहाँ उनको बधाई दी, गुलदस्ता दिया, बिल्कुल मिलना हुआ, मिठाइयाँ बांटी और हमने बीकानेर की तरफ से भी साहब को बहुत बहुत हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं दी।
अच्छा, मिलना हुआ उनसे? क्या रिएक्शन था उनका, क्योंकि एकदम से ये NEWS आना, ऐसी कोई पहले सोर्सेज से भी NEWS नहीं मिल रही थी और एकदम से आज सुबह ये NEWS आ गई कि उनको जो है एक अहम मंत्रालय यहाँ पर दिया गया है, कानून और न्याय का मंत्रालय दिया गया है। क्या उनका क्या रिएक्शन था?
रिएक्शन तो उनका बहुत ही अच्छा था, क्योंकि हमारे एमपी साहब जैसे जैसे कोई पद मिलता है वैसे भी काम वो ज़मीन में, ज़मीनी स्तर पर रह कर के काम करते हैं और वो काम आगे भी इसी तरीके से करते रहेंगे, bhartiya janta party का मनोबल बढ़ाते रहेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी के सानिध्य में।
बहुत से लोग सोशल मीडिया पर जो है वो मजाक बना रहे हैं कि किनको बना दिया, कानून मंत्रालय बहुत अहम होता है, लेकिन उनको ये शायद नहीं पता है कि वो यहाँ पर जो है प्रशासनिक सेवा जो है वो उसमें रह चुके हैं, आईएएस ऑफिसर एक अच्छे रैंक पर रह चुके हैं, प्रशासनिक सेवाओं में जो है वो कार्यरत रह चुके हैं। क्या कहेंगे?
ये वो अनपढ़ लोग हैं जो ये कहते हैं कि मेरी बात किसको बना दिया किसको नहीं। एक आईएएस रैंक, एक आईएएस अधिकारी को बोल रहे हैं कि किसको बना दिया। आईएएस अधिकारी हैं जो मतलब पढ़े लिखे हैं, जो आज पूरे देश का नेतृत्व, देश के नेतृत्व में है, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के सानिध्य में काम कर रहे हैं और वो उनको अनपढ़ कहें तो मैं तो उन ये कह सकता हूँ कि उनसे बड़ा जाहिल व बेवकूफ़ कोई नहीं है।
अच्छा, इसी बीच जो Karnatka की कश्मकश चल रही थी, अब यहाँ क्योंकि 24 की तैयारी, एक साल रह गया है 24 में, और आचार्य प्रमोद कृष्णम जो हैं यहाँ पर Congress के बड़े नेता हैं, उन्होंने कहा है कि प्रियंका गांधी वो चेहरे का चुनाव है, Modi इतना बड़ा चेहरा बन चुका है, BJP से बड़ा चेहरा बन चुका है, केवल प्रियंका गांधी अगर सारा विपक्ष एक साथ हो जाएगा तो प्रियंका गांधी को हम जिता सकते हैं पीएम।
मैं ये कहता हूँ पूरा गांधी परिवार अगर पूरा पूरा गांधी परिवार यदि चेहरा लेकर आए तब भी मेरे वहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की तुलना नहीं कर सकते। वह मतलब प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जो है उससे ऊपर आज की डेट में कोई नहीं है। World के अंदर जो उन्होंने नाम देश का किया है उससे पहले आज तक कभी किसी ने नहीं दिया।
और ये राजस्थान में क्या लड़ाई चल रही है, गहलोत सचिन पायलट, मतलब एक ही साथ पहले मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री थे, बाद में हटा दिया गया, अब कभी अनशन पर बैठ जाते हैं, अभी पदयात्रा निकाल रहे हैं अशोक गहलोत के खिलाफ ही।
देखिए, Congress की सरकार है, ये आपस में लड़ती रहती है, इनका काम ही लड़ना है, इनका काम ही देश को अंग्रेज नीति पे चलते हैं कि लड़ाई करो राज करो, ये उनका काम है। तो इसलिए क्या है कि वो लड़ते रहेंगे। पहले ये था कि भाई सचिन को बनाएंगे, फिर ये था कि वो ऐसा कुछ नहीं है, बनते रहेंगे, लड़ते रहेंगे। लेकिन राजस्थान की सरकार Congress से ऊब चुकी है। अब bhartiya janta party में चेक को Modi जी कोई सा भी चेहरा दे, सरकार हमारी राजस्थान में bhartiya janta party की ही बनेगी।
तो वो कुछ दिन पहले भारत जोड़ो यात्रा भी निकली थी वहाँ से, उसका कुछ
कोई फर्क नहीं पड़ता, भारत तो जुड़ा हुआ ही है। वो अननेसेसरी फालतू मेरी बात सुनो, भारत जोड़ो यात्रा वो जोड़ो, भारत ऑलरेडी जुड़ा हुआ है, कहाँ टूटा हुआ है बताएं आप हमें।
तो यानी कि उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा।
कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
और इस बार ऐसा कुछ अलग देखने को मिलेगा जैसा हमने पिछली बार देखा 200 विधानसभा सीटें हैं, राज्य में Congress की सत्ता आई और 2019 का लोकसभा चुनाव सारी की सारी सीटें BJP को दे दी थी उस समय।
इस बार भी राज्य की और लोकसभा की दो सारी सीटें bhartiya janta party के पास ही आएगी। लोकसभा की तो 25 की 25 इधर आएंगी और इधर राजस्थान की भी सारी इधर ही आएंगी।
देखिए और भी यहाँ लोग मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे, उनकी भी राय जानेंगे, उनका क्या कहना है पूरे मुद्दे पर। क्या नाम है आपका, कहाँ के रहने वाले?
धर्मपाल डूडी, बीकानेर से।
बीकानेर। बीकानेर के आज तो चर्चाओं में है, बीकानेर से सांसद हैं अर्जुन राम मेघवाल। कानून और न्याय एक बड़ा मंत्रालय है, अहम मंत्रालय, पूरा देश चलता है कानून से।
कानून से ही देश चलता है और वो अर्जुन राम जी चलवा लेंगे, हमको पता है।
बहुत से सोशल मीडिया खोलकर मैं देख रहा हूँ किसको बना दिया, कोई उनके पापड़ वाला कोई पुराना वो वीडियो निकाल रहे हैं, पता नहीं क्या किसको बनाकर उठा दिया, क्यों कर दिया कि राजस्थान चुनाव आ रहा है इसलिए अर्जुन राम मेघवाल को बना दिया, जबकि एक बड़े दलित नेता हैं और एक अच्छी पोस्ट पर रह चुके हैं, अच्छे खासे पढ़े लिखे आईएएस ऑफिसर रह चुके हैं।
आईएएस ऑफिसर से वो रिटायर होके ही अपने लोकसभा ये बने थे। उनसे कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो उनसे अलग है, उनको सब कुछ पता है, क्या कुछ क्या करना है क्या नहीं करना है। ये फालतू की जो है, जो कुछ मंत्री बना देते हैं तो ऐसी NEWS फैला देते हैं भाई ऐसे और वैसे, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा, क्या लग रहा है उसके अलावा यहाँ पर Congress अब प्रोजेक्ट कर रही है, जो आचार्य प्रमोद कृष्णम कह रहे हैं, क्योंकि हमने देखा अक्सर उनके और बाकी Congress के विचार अलग होते हैं, लेकिन Congress के बड़े नेता हैं, वो कह रहे हैं कि इस बार तो अब Modi बड़ा चेहरा है तो प्रियंका गांधी उनके सामने अगर वही टक्कर दे सकती हैं प्रियंका गांधी, सब विपक्ष एकजुट हो जाए तो।
Modi जी को कोई टक्कर नहीं दे सकता। आज Karnatka में जैसे मुख्यमंत्री बनाया है तो ढाई ढाई साल के लिए बनाया है, उनको यही फिक्स नहीं हो पा रहा है भाई अपने किसको मुख्यमंत्री बनाए।
वो उनका भाई जो सांसद है वो भी नाराज, कह रहे हैं ये क्या है, ये मैं खुश नहीं हूँ।
उनका भाई भी यही बोल रहा है कि भाई हम तो Karnatka की खुशी के लिए ये झेल रहे हैं, बाकी हम ये खुश नहीं हैं।
ये राजस्थान में हुआ था।
जी
वो उस इस वजह से ही वो बोल रहे हैं कि भाई ये सरकार हमारी बनी है, कहीं उजड़ ना जाए, इसलिए हम ये फैसला लेके खुश हैं, बाकी हमारे मन में खुशी नहीं है।
अच्छा, Karnatka में अभी हम दिल्ली में मौजूद हैं, Karnatka में यहाँ से पार्टी गई थी आम आदमी पार्टी, बहुत प्रचार किया, फ्री फ्री, जयपुर में भी कैंपेन शुरू कर दिया उन्होंने, बट वहाँ उनको नोटा से भी कम वोट मिला, नोटा को 0.69% उनको 0.58% वोट मिला। तो क्या लग रहा है राजस्थान में कुछ उनका चल रहा है अभी से तैयारी यहाँ?
कुछ नहीं है सर, वहाँ से जीरो आएगा।
हमारे हिसाब से तो वहाँ से जीरो आएगा। अब दिल्ली की जनता पता नहीं क्या फ्री फ्री करके इनके पीछे लगी हुई है। हम हम, हमारे राजस्थान में शायद तक ऐसा कुछ नहीं लग रहा है हमको तो।
सरकार इस बार विधानसभा में
विधानसभा में सरकार BJP की बनेगी, 135 प्लस सीटें BJP की।
ये बड़ा अलग आंकड़ा निकाला आपने, 200 में से 135 प्लस।
वो, वो आता है, हमारा फिक्स है और आएगा, आएगा।
अच्छा, और आएगा। ये लड़ाई का मतलब जो सचिन पायलट और अशोक गहलोत,
हाँ, लड़ाई का भी फर्क पड़ेगा। उन्होंने पाँच साल पूरे लड़ाई में ही निकाल दिए। कभी किसी होटल में बैठे हैं, कभी किसी होटल में बैठे हैं, अभी एक पैदल मार्च निकाल रहा है, कभी कुछ कर रहा है, ऐसे करके इन्होंने पाँच साल निकाले हैं। अब ये देख रहे हैं ये दो चार महीने और निकल जाए।
राष्ट्रीय अध्यक्ष भी बनने जा रहे थे अशोक गहलोत, देखा पीछे से तो सीएम की कुर्सी निकल रही है तो रुक गए।
वो बस एक ही चीज़ देखना चाहते हैं, भाई मेरी, मेरे से हटके और कोई सीएम राजस्थान का बनना जाए। उनके दिमाग में बस एक ही फेसिंग चलती है कि मैं मुख्यमंत्री हूँ और राजस्थान का मैं ही रहना चाहिए और कोई वो चाहते ही नहीं है और कोई बने।
आगे सोच नहीं है अशोक गहलोत की मुख्यमंत्री से केंद्र में आए, कुछ ऐसा?
उन्हें पता है Congress अब बीस तीस साल तो आने वाली है नहीं, इसलिए वो राजस्थान में रह के सोचते हैं मुख्यमंत्री बना रहे हूँ और ये पोस्ट तो किसी और दूसरे को ना मिल जाए। वो भी इस बार एक सौ तीस पैंतीस सीटों से हारेंगे तब वो, वो सीट खत्म हो जाएगी।
अच्छा, वो क्या लग रहा है प्रियंका गांधी के लिए प्रचार कर रहे हैं विपक्षी की एकजुट हो जाओ, अब ममता बनर्जी भी साथ में आ रही हैं, क्या प्रियंका गांधी वर्सेस PM Modi, क्या लग रहा है आपको?
नहीं, प्रियंका गांधी से कुछ नहीं होने वाला, नया चेहरा लाएंगे, कोई मतलब नहीं।
चेहरा तो बार बार गांधी परिवार से ही दिख रहा है।
हाँ, गांधी परिवार से तो है, फोर फोर के लाते हैं, उनसे क्या होता है। Modi चॉइस का तो कोई रोक नहीं सकता Modi को, और आगे देखा जाएगा।
अच्छा, आप भी बीकानेर के रहने वाले हैं?
हाँ, हाँ, बीकानेर का।
आप भी आज ही आए जैसे NEWS मिली कि मंत्रालय मिल गया, कानून मंत्रालय।
हाँ, मैं वहाँ मंडल महामंत्री हूँ बीकानेर में।
अच्छा, तो अच्छा, क्या रिएक्शन था उनका?
बधाई देने आया
कानून मंत्रालय, न्याय मंत्रालय एक बड़ा जो है अहम मंत्रालय है, यहाँ पर दिया गया, उनको स्वतंत्र प्रभार दिया गया है Arjun Ram Meghwal को। तो आप उसी संसदीय क्षेत्र से आते हैं, आपके सांसद भी हैं पूरे देश में, अब कानून प्रक्रिया कैसे चलेगी सरकार की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से, वो देखेंगे। आपके क्या इसमें जो है राय है, क्या कहना चाहेंगे?
इसमें कानून मंत्री अर्जुन राम जी को बनाया है तो काफ़ी वो काम कराते हैं। हमारे पंद्रह साल हो गए वहाँ एमपी बने हुए।
हाँ, 2009 में पहली बार बने थे।
हाँ हाँ, काफ़ी विकास किया है और हर चीज़ में वो नॉलेज रखते हैं और कानून मंत्री आराम से निभा लेंगे।
हाँ, एक्सपीरियंस है, प्रशासनिक सेवाओं का भी एक्सपीरियंस है।
बढ़िया पद। हाँ हाँ, बढ़िया पद है। धन्यवाद।